x-ray tube housing पर अटैच्ड होती है। हाउसिंग के अंदर एनक्लोज्ड होता है। एक्सरे रेडिएशन के साइज
बीम के पाथ पर माउंटेड होता है 45 डिग्री एंगल पर।
में देख सकते हैं जब मैं शटर को क्लोज कर। Hello everyone, today's topic is X-ray collimator. तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे x ray collimator क्या है। x ray collimator एक best x-ray beam restrictor device है। x ray beam restrictor क्या होता है? What is x-ray beam restrictor? X-ray beam restrictor devices X-ray tube housing पर अटैच्ड होती हैं for regulating the size and shape of the X-ray beam. X-ray beam restrictor devices का यूज़ x ray beam को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए किया जाता है। x ray beam restrictor devices का यूज़ किस पर्पस के लिए किया जाता है? X-ray beam restrictor devices scatter radiation को रिड्यूस करता है और पेशेंट डोज को रिड्यूस करता है, जिसकी वजह से इमेज कॉन्ट्रास्ट इम्प्रूव होता है।
X-ray beam restrictor devices तीन टाइप की होती हैं। Number one aperture diaphragm, number two cones and cylinder, number third X-ray collimator. आज का टॉपिक है x ray collimator, तो हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे एंड कंटिन्यू करते हैं। x ray collimator एक डिवाइस है जिसका यूज़ एक्सरे बीम के साइज एंड शेप को रेगुलेट करने के लिए किया जाता है।
Collimator assembly x-ray tube housing पर अटैच्ड होती है। X-ray tube x-ray tube housing के अंदर एनक्लोज्ड होता है। एक्सरे रेडिएशन के साइज एंड शेप को कंट्रोल करने के लिए collimator का यूज़ करते हैं। उसके लिए हम collimator को ट्यूब पोर्ट पर अटैच कर देते हैं, मीन्स कि ट्यूब पोर्ट पर उसको लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो एक्सरे बीम के साइज एंड शेप को रेगुलेट करता है। collimator में टू सेट्स ऑफ शटर होते हैं और ये इंडिपेंडेंटली मूव कर सकते हैं।
तो चलिए मैं आपको collimator को ओपन करके दिखाती हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें टू सेट्स ऑफ शटर होते हैं, एक ये है और एक ये है। दोनों पेयर शटर्स के लेड के बने हुए होते हैं और हर एक lead shutter में फोर और मोर लेड प्लेट्स का बना हुआ होता है और हर एक लेड प्लेट की थिकनेस थ्री एम एम की होती है, जो कि एक्सरे को कम्प्लीटली एब्जॉर्ब कर सकते हैं और well defined x-ray field provide करते हैं।
collimator में light bulb और mirror का अरेंजमेंट होता है ताकि एक्सरे फील्ड को इल्यूमिनेट कर सकें। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, mirror एक्सरे बीम के पाथ पर माउंटेड होता है 45 डिग्री एंगल पर और light bulb जो होता है वो लेटरली प्लेस्ड होता है।
जैसे कि मैं आपको light bulb को ओपन करके दिखाती हूँ लेटरली कैसे बल्ब प्लेस्ड होता है। तो देखिए मैं इसको आपको ओपन करके दिखा रही हूँ और ये जो होता है बल्ब लेटरली प्लेस्ड होता है इस टाइप से।
जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, जब मैं शटर को क्लोज कर रही हूँ तो ये एक्सरे फील्ड के सेंटर पर मिलते हैं। When the shutter are close they meet at the centre of the X-ray field.
जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि टारगेट और बल्ब दोनों mirror के सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर प्लेस्ड होते हैं। The target and the light bulb should be kept at equal distance from the centre of the mirror. Collimator में जो बीम का फोकस दिखता है या तो फिर स्क्वायर होता है या फिर रेक्टेंगुलर होता है
और लाइट बीम फील्ड के सेंटर को बताती है। Well defined collimated beam patient dose को कम करती है और स्कैटर रेडिएशन डोज को भी कम करती है, जिसकी वजह से इमेज क्वालिटी इम्प्रूव होती है।
That's all about for today's lecture. Thank you.